केवल सर्दी के मौसम में ही त्वचा रूखी नहीं होती है, एकदम से मौसम बदल जाने से भी त्वचा रूखी लगने लगती है, खास कर मौसम बदलते ही चहरे, हाथ, पैर और एडियों की त्वचा रूखी सुखी हो जाती है, इस समस्या से बचने के लिए कुछ हेल्दी tips अपना कर skin को soft और सुन्दर बनाया जा सकता है तो आईए जानते हैं कुछ ऐसे ही tips के बारे में सरदियों के मौसम में तुचा से तेल निकलना कम हो जाता है जिसके वजह से skin dry हो जाती है ऐसे में हमें उपर से skin में moisturizer लगाने की आवश्यक्ता होती है इसके लिए आप body lotion और chemical रहित cream का इस्तेमाल कर सकते है इसके अलावे शरीर में पानी की कमी के वजह से भी skin dry हो जाता है इसके लिए प्रयाप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए तवचा को मुलायम बनाए रखने के लिए नहाने से पहले आप सरसो तेल या नारियल तेल को पुरे शरीर में लगाए ये उपाय आपकी तवचा में नमी लाने में मदद करता है ये natural moisturizer का काम करता है नारियल तेल की मालिस आप नहाने के बाद भी कर सकते है आप अपने नहाने के पानी में गलिसरीन डाल कर भी नहा सकते है जिससे आपकी तवचा मुलायम और हेल्दी बनेगी अपनी तवचा को मुलायम और हेल्दी रखने के लिए ज्यादा केमिकल वाले लोशन और क्रीम का इस्तेमाल आपके स्किन को नुकसान पंगुचा सकता है इसलिए natural moisturizer तेलों का इस्तेमाल ही करें जिससे की आपकी स्किन हेल्दी और सौफ्ट बनी रहें तो इस तरह से इन उपायों को करके आप अपनी ड्राइ स्किन को मुलायम बना सकते है आज के इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद